वीडियो में आपको बताऊँगी सही तरीके से ब्लाउज की फिटिंग कैसे करें और जो आम होल में आगे पीछे होता है उसको सही कैसे करें। देखिए मेरे पास काफ़ी कमेंट आए हैं यूट्यूब पर, फेसबुक पर, कि वो जब स्लीव को अटैच करते हैं तो देखिए एक भाग स्लीव का आगे की तरफ चला जाता है और एक भाग पीछे की तरफ चला जाता है, तो उससे क्या है ना फिनिशिंग नहीं आती है। जैसे हमने यहाँ पे स्टिच कर लिया तो ये वाला पार्ट आगे चला जाएगा जब दूसरा पार्ट अटैच करेंगे और ये वाला पार्ट पीछे चला जाएगा। किसी में क्या होता है ये आगे जाएगा ये पीछे जाएगा, तो वो सब ना हो तो उसका तरीका आपको बता देती हूँ जो कि काफ़ी ईजी है। जब आप ब्लाउज स्टिच करते हैं उसी समय आप ध्यान रख लेंगे तो आपको ब्लाउज में फिटिंग करते समय कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो देखिए ये मेरा ब्लाउज सभी पार्ट अलग-अलग है। देखिए ये स्लीव है इसका और देखिए इसका ये बैक पार्ट है जो कि काफ़ी अच्छी डिज़ाइन है। इसका वीडियो मैंने अपलोड किया है, आप वो देख सकते हैं। देखिए इसका ये फ्रंट पार्ट है और एक और फ्रंट पार्ट है वो आपको दिखा देती हूँ। और सबसे पहले हम क्या करेंगे कि जो फ्रंट पार्ट है इनको बैक पार्टों के साथ अटैच कर लेंगे और उसके बाद फिर स्लीव अटैच करें। तो देखिए सबसे पहले आपको शोल्डर को सही तरीके से कैसे स्टिच करें वो तरीका बता देती हूँ। तो देखिए जैसे हम शोल्डर को नॉर्मल क्या है इस तरीके से रखते हैं और स्टिच करते हैं। आपको स्टिच करके भी दिखा देती हूँ। देखिए नॉर्मल हम क्या है इस तरीके से शोल्डर पर स्टिच डालते हैं। तो ये पार्ट यहाँ पर इस तरीके का लगता है जो कि काफ़ी ख़राब लगता है, अच्छा नहीं लगता है। तो अभी दूसरा तरीका बताती हूँ जो फिनिशिंग के साथ आप इसको अटैच, इसको हम इसी तरीके से रख लेंगे। अभी जो ये वाला पार्ट है इसको हम यहाँ पे देखिए इस पार्ट को हम यहाँ पे इस तरीके से रख लेंगे और जो अस्तर है इसको यहाँ पे फोल्ड कर देंगे और यहाँ से यहाँ तक अभी शोल्डर पे सिलाई डाल देंगे। देखिए जो एक्स्ट्रा पार्ट था उसको कट कर दिया। अभी हम क्या करेंगे इसको इस तरीके से खोल देंगे। देखिए खोल देने के बाद इसकी फिनिशिंग कुछ इस तरीके से आएगी। देखिए और जो हमने ये वाला स्टिच किया है इसकी फिनिशिंग देखिए इस तरीके से आएगी। तो आपको इन दोनों में से कौन सी फिनिशिंग ज़्यादा अच्छी लगी है कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको ये कौन सा मेथड ज़्यादा अच्छा लगा। तो देखिए दोनों साइड के हमारे जो शोल्डर हैं ये अटैच हो चुके हैं। अभी हम स्लीव अटैच करेंगे तो सबसे खास ध्यान आपको देना है कि जो ये दोनों पार्ट है हमारे साइड के, आगे और पीछे के, तो देखिए जो यहाँ पर है इस चीज़ को खासकर आपको ध्यान रखना है। देखिए जो ये साइड फिटिंग रहती है ना, यहाँ आपको ध्यान रखना है। देखिए इस तरीके से हम पहले नाप लेंगे इन दोनों पार्टों को। अगर ये दोनों पार्ट बराबर से आए तो आपकी फिटिंग में कोई भी गड़बड़ नहीं आएगी, बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आ जाएगी। देखिए ये पार्ट हमारे यहाँ पे तो बराबर है लेकिन यहाँ पे हल्का सा आगे की तरफ ज़्यादा है, तो इसकी हम शेप दे लेते हैं। और जितने भी ये कपड़े निकल रहे हैं ना, ये ब्रॉकेट का कपड़ा है तो ये पूरा धागे निकलते ही रहते हैं, इसको कट कर लेते हैं। तो यही सारी दिक्कत आपको आती होंगी। देखिए नीचे से हमारा ये कमर में हमने एकदम बराबर से रख लिया है और यहाँ पे भी एक बार देख लेते हैं, जितना हमारा सिलाई मार्जिन है उतना बराबर आना चाहिए।
जो धागे थे वो कट कर दिए। अभी ये जो बराबर है ना, तो अभी आप जब स्लीव अटैच करेंगे तो यहाँ पे आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, जैसे आपके पार्ट हैं वैसे ही रहेंगे। और इसी तरीके से दूसरा साइड का देख लेते हैं। देखिए ये भी पार्ट हमारे एकदम बराबर है, सिर्फ फिनिशिंग दे देनी। और इस तरीके से यहाँ पे आर्म होल में भी फिनिशिंग दे लेंगे। अभी ये आर्म होल में बराबर है और हमारी जो कमर में यहाँ पर भी एकदम बराबर है, तो यहाँ पे आपको दिक्कत कुछ भी नहीं रहेगी। इसी तरीके से हमको अभी स्लीव में भी देख लेना। तो देखिए स्लीव को हम इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे और यहाँ पे हम देख लेते हैं कि हमारे जो स्लीव के आगे और पीछे वाले पार्ट हैं बराबर हैं कि नहीं। देखिए ये दोनों पार्ट हमारे एकदम बराबर है, तो इसमें आपको कोई भी चेंज नहीं करना है। अगर आपका जैसे ब्लाउज में था हल्का आगे पीछे तो उसको आपको यहाँ से छांट लेना है। अभी अटैच करते हैं। तो देखिए जो ये सेम ब्लाउज का कपड़ा ये हमारा फ्रंट में आएगा, प्लेन वाला जो है बैक में जाएगा। तो अभी हम इसको इस तरीके से, ये हमारा फ्रंट का पार्ट है जो कि ये सीधे हाथ की तरफ आएगा और ये प्रिंटेड है ये भी इस साइड में आएगा और यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं स्टिच। देखिए ये पार्ट भी हमारा देखिए कम ज़्यादा बिल्कुल नहीं पड़ा है, सेम पड़ा है दोनों साइडों में। अब इस पर आप डबल स्टिच डाल लें और जैसे ये किनारी है यहाँ इस पर छांट देंगे इसको और बाद में यहाँ पे जिग जिग डाल सकते हैं क्योंकि ये ब्रॉकेट का कपड़ा है तो ये पूरे धागे निकलते ही रहते हैं। देखिए ये अटैच कर दिए मैंने दोनों साइड की स्लीव और यहाँ पे मैंने जिग जैग भी कर दिया है, जिससे क्या है अब धागे नहीं निकलेंगे। अभी हम इसकी फिटिंग करेंगे। तो हमारा जो मार्जिन है उतना मार्जिन हम रख लेंगे क्योंकि हमने दो इंच का मार्जिन इसमें ऐड किया था। और ये मैंने गोल कट बनाया था जो कि इसकी काफ़ी अच्छी फिटिंग आती है। तो देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे ये हल्की सी हमारी लाइन भी ड्रॉ हो रही है। तो जो हमने दो इंच का मार्जिन लिया था सेम मार्जिन पे हम यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। जो भी मार्जिन आपने डेढ़ इंच लिया है या दो इंच लिया है उतना मार्जिन आप ले लें और सेम स्लीव तक हम इसमें मार्किंग करके और यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक स्टिच कर। तो ये हम आप यहाँ पे जो हमारे फिटिंग है स्लीव की साइड से वहाँ से स्टार्ट करेंगे। देखिए जो मोहरी है स्लीव की वहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ तक मैंने स्टिच डाल दिया है और इसको अभी खोल के देख लेते देखिए अभी यहाँ पे जो आर्म होल है देख रहे हैं आप, सिलाई एकदम मैच कर रही है, कोई भी सिलाई आगे पीछे नहीं जा रही है क्योंकि हमने जब स्टिच किया था उससे पहले हमने इसको पूरा चेक कर लिया था, आगे पीछे का पार्ट हमने मेजरमेंट ले लिए थे, दोनों बराबर है, स्लीव हमने बराबर कर लिया था। तो इस तरीके से प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग आ जाएगी। इसी तरीके से मैं दूसरा स्लीव भी तैयार कर लेती हूँ। देखिए मैंने इसके दोनों साइडों में फिटिंग कर दी है तो आपको यहाँ पर दिखा देती हूँ। तो देखिए जो ये आर्म होल है देखिए एकदम बराबर से सिलाई आ रहा है, आगे पीछे नहीं जा रहा है, न तो इस साइड में जा रहा है आगे की तरफ, न इधर जा रहा है पीछे की तरफ। दोनों शोल्डर हमारे एकदम बराबर से जॉइंट है। एकदम आप देख सकते हैं कितनी अच्छी फिनिशिंग के साथ ये शोल्डर हमारे अटैच हो गए यहाँ पे।
और इसकी देखिए गोल कटिंग ब्लाउज था ये, जो कि मैंने इसका कटिंग का और stitching का वीडियो अपलोड किया है। इससे क्या है, काफ़ी अच्छी फिटिंग आती है, बहुत ही अच्छा लगता है। तो आप दोनों साइडों में देखेंगे एकदम हमारी जो यह है, मुड्डे एकदम बराबर है। और देखिए जो हमने शोल्डर स्टिच किए थे तो मैंने दो तरीके से आपको स्टिच करने का तरीका बताया था। देखिए ये तो एक तो गुम सिलाई वाला तरीका है, जो कि यहाँ पे शोल्डर पे आपका कपड़ा कुछ भी नहीं दिखेगा। और देखिए जो हमने ये वाला किया है, अक्सर इसी तरीके से हम स्टिच करते हैं। देखिए यहाँ पे ये कितना ख़राब लगता है, या तो फिर इसको यहाँ पे टाँका लगाओ, फिर भी इतनी अच्छी फिनिशिंग नहीं आती है जितनी अच्छी इस साइड में आ रही है। तो आप ये तरीका अपनाएंगे तो आपका ब्लाउज बहुत ही अच्छा बनेगा, फिनिशिंग के साथ तैयार हो जाएगा। तो आप इस आसान तरीके से ब्लाउज की फिटिंग कर सकते हैं। कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये मेथड कैसा लगा और कौन सी स्टेट से आप देख रहे हैं, जिसे मैं आपको धन्यवाद कह सकूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे।
दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you.